हेलो फ्रेंड, मैं से कहते शाम gh knowledge pro में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो काफ़ी दिन से आप लोगों का कमेंट था कि सर चंद्रगुप्त नाटक जो है उस नाटक पर वीडियो बनाना चाहिए। तो फाइनली चंद्रगुप्त नाटक के बारे में हम समझेंगे। तो इससे पहले चंद्रगुप्त नाटक जो आप कई बार बोल रहे थे कि सर बहुत बड़ा नाटक है, इसको समझने के लिए कोई सहज उपाय हो, तो सबसे पहले आपको बेस तौर पर आप इसके कैरेक्टर और घटनाक्रम को जो है याद रख लेंगे तो उसके बाद जो है सारा चीज़ आपको समझने में बिल्कुल आसान हो जाएगा। जैसे हम जो है शब्द लिखते हैं, जैसे वाक्य लिखते हैं, तो उससे पहले जो है हमें वर्ण, वर्णमाला, मात्रा रूप आदि की ज़रूरत पड़ती है। उस सारी चीज़ को समझने के बाद जो है हम जाकर शब्द या फिर वाक्य जो है लिख पाते हैं। तो उसी प्रकार ये जो है इसका बेस नॉलेज है चंद्रगुप्त नाटक का। मैं आपको एक एक चीज़ जो है समझाने की कोशिश करता हूँ, उम्मीद करता हूँ समझ में भी आएगी आपको बात। बस बड़े ध्यान से देखिए, अगर नोट्स करना चाहते हैं तो नोट्स भी कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद जो है आपको जो है पूरा नाटक जो है समझ में आ जाएगा, लेकिन आपको जो है ध्यान से देखना होगा और एक एक चीज़ को समझने की कोशिश करनी होगी, ठीक है। तो live class IAT initial appointee teacher Orissa का जो है आपका लाइव क्लास जो है शुरू हो चुका है। अगर आप लाइव क्लास से जुड़ना चाहते हैं, व्हाट्सअप नंबर है मेरा, आप जो है कंटैक्ट कर सकते हैं लाइव क्लास के जुड़ने के लिए। चलिए सबसे पहले चंद्रगुप्त, इसका आप अगर नोट्स करना चाहते हैं तो नोट्स करिए। देखिए चंद्रगुप्त नाटक जो है एक ऐतिहासिक नाटक है, और ऐतिहासिक नाटक वो होता है कि किसी इतिहास की घटनाक्रम को उसी प्रकार जो है लिखना, ये ऐतिहासिक नाटक है, उसी प्रकार यानी उसी तरह का। तो इस ऐतिहासिक नाटक में कितने अंक हैं, कितने दृश्य हैं, आप जो है उसको पहले नोट्स कर लीजिए। फिर जो है आप जो है मैं एक एक चीज़ उसके सारे कैरेक्टर को आज समझा दूंगा, जितने भी पात्र हैं, पुरुष पात्र हैं, स्त्री पात्र हैं, सारी चीज़ों को आज समझा दूंगा। आप बस जो है इस पात्र को याद रखिए, मैं बता रहा हूँ आपको, पूरा भरोसा दे रहा हूँ। मैं एक एक दृश्य पे जो है आपको एक एक छोटा छोटा वीडियो जो है आपके लिए अपलोड करता रहूँगा यूट्यूब पे। नए हैं तो सब्सक्राइब बनता है और पुराने हैं तो लाइक भी बनता है। आपको एक एक दृश्य का वीडियो देता रहूँगा, आपको क्लियरली सभी चीज़ समझ में आएगा। लेकिन आज का वीडियो जो है आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आज के वीडियो में आप सारे पात्र का नाम याद रख लेते हैं, जगह, ऐतिहासिक जगह जो है उसे याद रख लेते हैं, सिकंदर बादशाह का आक्रमण का क्षेत्र जो है उसे याद रख लेते हैं, फिर जो है आपको हर एक अंक और हर एक दृश्य जो है समझने में आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं होगी, ठीक है। तो आपको बस आज का वीडियो जो है अच्छी तरह से देखना है, समझना है और नोट्स बना के इसे जो है याद रख लेना है। अगर हम इसे याद रखते हैं, मैं अभी बताया था जैसे वर्ण, वर्णमाला, मात्रा रूप, इसकी जानकारी होनी चाहिए, तभी हम जो है शब्द बना पाते हैं, शब्द लिख पाते हैं, वाक्य बना पाते हैं। तो ठीक उसी प्रकार है। तो सबसे पहले जब हम देखते हैं चंद्रगुप्त नाटक में कुल चार अंक हैं और चवालीस दृश्य है, ठीक है, फोर अंक हैं, उसके साथ फोर्टी फोर जो है दृश्य है। हम अगर पहला अंक देखते हैं उस पर ग्यारह दृश्य है, दूसरा अंक देखते हैं तो उस पर दस दृश्य है, तीसरे अंक पे नौ दृश्य है और चौथे अंक पे चौदह दृश्य है। टोटल मिलाकर आपका चवालीस दृश्य है, ठीक है। एग्जाम में कभी-कभी प्रश्न पूछ ले कि चंद्रगुप्त नाटक में जो है कितने दृश्य हैं, या फिर एग्जाम में प्रश्न पूछ ले कि चंद्रगुप्त नाटक में जो है कितने अंक हैं या किस अंक पे कितने दृश्य हैं, ठीक है। तो osstet पे जनरली जो है इतना डीपली क्वेश्चन नहीं पूछता, लेकिन आपका इनिशियल अपॉइंटेड टीचर के लिए आप जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देते हैं उस पे जो है क्वेश्चन को थोड़ा डीपली क्वेश्चन पूछता है। तो ये नोट्स मैं आपके लिए जरूरी समझा तो लिख दिया हूँ यहाँ पर श्यामपट्ट पर, आप जो है इसे कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। पहले अंक पे ग्यारह दृश्य है, दूसरे अंक पे दस, तीसरे अंक पे नौ और चौथे अंक पे जो है चौदह दृश्य है, ठीक है। इसके साथ साथ अगर हम पात्र की बात करें, यानी कितने मुख्य पात्र इस पे हैं, इसके अलावा और भी हैं लेकिन मुख्य पात्रों की बात करें जो आपको एक एक चीज मैं आपको समझा दूंगा। पात्र की बात करें तो पुरुष पात्र हैं उन्नीस, ठीक है, नाइनटीन, और उसके साथ स्त्री पात्र हैं कितने, नौ हैं, ठीक है। पुरुष पात्र उन्नीस, स्त्री पात्र नौ, ट्वेंटी एट टोटल हैं। अगर गीतों की संख्या कहें कि गीत की संख्या चार अंक पे गीतों की संख्या बोलें तो तेरह है, थर्टीन। पहले अंक पे गीत की संख्या है दो, दूसरे अंक पे तीन, तीसरे अंक पे एक और चौथे अंक पे सात, ठीक है। ये था इसकी जानकारी, ये जो थी इसकी जानकारी थी, आप नोट्स कर लीजिए, इसको लिख लीजिए। अब जो है हमें, मैं आज जो है पूरे नाटक को नहीं समझाऊंगा, आज जो है आपका बेस नॉलेज बनाने वाला, एक फाउंडेशन पढ़ने वाला है। अगर आप जो है इस फाउंडेशन वीडियो पे आप समझ लीजिए कि आपका जैसे फाउंडेशन पढ़ रहा है चंद्रगुप्त नाटक को समझने के लिए, और इसको यहाँ से समझने की हम कोशिश करते हैं। तो चलिए यहाँ पर देखिए, भारत पर प्राचीन काल से लेकर हम अगर देखते हैं जितना आक्रमण हुआ अंग्रेजों के दौर तक, सब जो है किस तरफ से होते आ रहा था ना, सब पश्चिमी तरफ से, यानी इस तरफ से आक्रमण हो रहा था भारत के ए पार्ट पे। देखिए मैं मैप आपको बना दिया हूँ, हाँ? आप बोलेंगे सर आज ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, चलिए उसी टाइप के पढ़ने की कोशिश करते हैं। और मैं जो हिंदी के अलावा ज्योग्राफी का भी बहुत सारा वीडियो है चैनल पे, आप देख सकते हैं। अभी वक्त कम के कारण मैं ज्योग्राफी वीडियो बहुत कम अपलोड करता हूँ मेरे चैनल पर, ठीक है। फिर कभी जब समय मिले फिर ज्योग्राफी पर हम उतर जाएंगे टॉपिक पर। देखिए जितना भी आक्रमण हो रहा था इस तरफ से हो रहा था, ठीक है। पूर्वी एशियाई देश अगर हम देखें इस तरफ मलेशिया हो, हाँ, जावा हो, सुमात्रा हो, सिंगापुर, इनके साथ हमारा ट्रेड जो था पहले से बिजनेस बहुत अच्छा था। और आक्रमण मुगल आए, आप देखिए अफगान आए, तुर्क आए, फारस आए, अंग्रेज आए, सब इधर से आए, ठीक है, क्योंकि तीनों तरफ जो है समंदर है। हाँ, इस तरफ वाले आक्रमण नहीं, इस तरफ जो है पहाड़ी क्षेत्र है, और बांग्लादेश ये अपना ही हिस्सा था, पाकिस्तान अभी अलग हुआ, ये अपना ही हिस्सा था, अखंड भारत का हिस्सा है, तो इस तरफ से आक्रमण हो रहा था। ये नाटक जो है ऐतिहासिक नाटक, आप समझने से पहले मान यहाँ पर जो है मैप को देखें। हाँ, मैप पे इस ऐतिहासिक नाटक पे इस तीन घटनाक्रम, तीन जगह पे घटित होने वाली घटनाक्रम का वर्णन किया गया है, ठीक है। एक है तक्षशिल गांधार, तक्षशिल गुरुकुल है, दूसरा है मगध और तीसरा है मालवा, ठीक है, और एक है पौरश का जो पंजाब क्षेत्र है। उस चारों जगह का वर्णन किया गया है, ठीक है। एक बार फिर से ध्यान से देखिए, ये है गांधार का इलाका जो अभी पाकिस्तान अंतर्गत है, और तक्षशिल का गुरुकुल जहां पर ये मालवा वाले हो, मगध वाले हो, पूरा आर्यव्रत, पूरा भारतवर्ष वाले जो है वहां गुरुकुल पे शिक्षा लेते थे। चाणक्य जहां पर जो है अर्थशास्त्र पढ़ाते थे, ठीक है। तो इस गुरुकुल तक्षशिल का गुरुकुल है, यहाँ पर पॉइंट आउट किया हूं मैं, राउंड सर्कल देख सकते हैं, ये है तक्षशिल का गुरुकुल, ठीक है। अब तक्षशिल का गुरुकुल के बाद यहाँ पर देखिए ये जो है सिंधु नदी है, और इस ये भी जो है पहले अंक में ही इसके कुछ दृश्य के अंदर सिंधु नदी का वर्णन आएगा, इसलिए मैं आपको बता दिया कि ये जो बहने वाली नदी है सिंधु है, ठीक है। मानसरोवर से निकलती है, लद्दाख रेंज में प्रवेश करती है, फिर कश्मीर देकर पाकिस्तान के अंतर्गत जाती है और आकर जो है ड्रेन कहाँ करती है, अरब सागर पे ड्रेन करती है। खैर, आपका ये ज्योग्राफिकल चीज था। अब हमें समझना है ये सिंधु नदी, ये तक्षशिल, ये जो है पंजाब का क्षेत्र है जो अभी पाकिस्तान पे पश्चिमी पंजाब है और पूर्वी पंजाब जो भारत के अंतर्गत है, ठीक है। तो ये पंजाब का क्षेत्र है, ये जो है मालवा क्षेत्र लगभग, ठीक है, पूरा एक्यूरेट स्पेसिफिक नहीं, लगभग जो है ये मालवा गणराज्य था। उसके बाद यह जो है ये मगध है, ठीक है। चार ऐतिहासिक जगह जो चंद्रगुप्त नाटक पे है, आपको ये याद रखनी होगी, ठीक है। फिर से बता दूं कि लाइव क्लास शुरू हो चुका है। आप जो है अगर लाइव क्लास करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो है मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इसमें जो है आप कंटैक्ट चैट कीजिए, मैं आपको डिटेल प्रोसीजर बता दूंगा लाइव क्लास कैसे जो है आपका लाइव क्लास में भी आपका बिल्कुल बेस नॉलेज से शुरू किया जाता है। ये जैसे मैं चंद्रगुप्त नाटक ऐतिहासिक घटना पढ़ा रहा हूँ और आज जो है आपको पूरा बेसिक नॉलेज दे रहा हूँ, उसी प्रकार लाइव क्लास पे मैं बिल्कुल वर्ण से शुरू करता हूँ, ओ आ से ध्वनि से शुरू करता हूँ, फिर जो है बच्चों को धीरे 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 जो है आगे बढ़ते हैं। तो प्रीवियस सक्सेस की बात करें, 2022 पोस्टिंग अगस्त पे जो है लगभग gh knowledge pro के 70 प्लस स्टूडेंट जो हैं क्रैक किए हैं एग्जाम, टीचर बन चुके हैं, ठीक है। आने वाले समय में आपका भी उस लिस्ट पे नाम होगा। चलिए, तो यहाँ पर देखिए, ये है तक्षशिल, ये है पंजाब का एरिया जहाँ पर पौरश था, हाँ, जिसका जो है पर्वतेश्वर, जिससे युद्ध हुआ सिकंदर का, यूनानी लोग जो है आक्रमण किए। ये है मालवा का हिस्सा और ये है मगध का हिस्सा, ठीक है।
अब देखिए इस पूरे घटनाक्रम में मैं आपको सब कैरेक्टर का नाम भी याद रखा दूंगा, ठीक है। आप नोट्स करते चलिए, अगर आपको दिख रहा है नोट्स करते चलिए, बाद में फिर मैं जो है स्क्रीनशॉट डाल देता हूँ, आप पॉज करके जो है उसका वीडियो, वीडियो पॉज करके आप वहाँ से सारा नोट्स कर सकते हैं। चलिए, तो यहाँ पर जो है इस पूरे ऐतिहासिक घटना को अगर हम देखते हैं, इस पूरी ऐतिहासिक घटना पे मुख्य तौर पर चार चीज को हमें याद रखना होगा, ठीक है, मुख्य तौर पर, ठीक है। ये सब आप नोट्स कर लिए होंगे, कितना अंक है, कितने दृश्य हैं, कितने गीत हैं, कितने पात्र हैं, ये आप नोट्स कर लिए होंगे। अब पूरी ऐतिहासिक घटना को देखते हैं, सॉरी ऐतिहासिक नाटक को देखते हैं, तो इसमें मुख्यतः चार चीज, ठीक है, चार चीज के अंदर जो है सारी चीजें। अब वो चार कथा क्या है, अगर हम नाटक की कथावस्तु देखते हैं, चार आधारित है। सबसे पहले सिकंदर का आक्रमण और प्रत्यावर्तन आर्यव्रत पर, भारतवर्ष पर, उस समय पाकिस्तान भी इसका हिस्सा था और उसके साथ जो बांग्लादेश भी इसका हिस्सा था। अगर हम बोलें तो बहुत सारे देश और भी इसके हिस्से होंगे। तो उस समय जो है सिकंदर का जो यूनानी था, ठीक है, ग्रीक विजेता सिकंदर जो यूनानी था, उसका भारत पर आक्रमण और प्रत्यावर्तन, ठीक है, ये है विषय वस्तु है, ठीक है। सिकंदर इस तरफ से आया था और सारी ऐतिहासिक घटना जो है हम पढ़ेंगे ये चंद्रगुप्त पे। हाँ, सिकंदर आया यूनान से, हाँ, ग्रीक विजेता, उसके बाद जो है अंभीक कैसे उसका स्वागत करता है, उसका साथ देता है, फिर वो धीरे धीरे आगे बढ़ता है, फिर आकर पहुंचता है पर्वतेश्वर, पर्वतेश्वर के साथ युद्ध होता है, हाँ, बैटल ऑफ झेलम हम पढ़े हैं, तो बैटल ऑफ झेलम के बाद जो है इसके साथ संधि होती है, फिर मालवा पर आक्रमण करता है, फिर आकर पहुंच जाता है मगध। हाँ, यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य जो है अच्छे से इसकी जो है मेहमान नवाजी करता है, अच्छे से इसे जो है ठोंकता है, और उसके बाद जो है यहाँ से फिर प्रत्यावर्तन होता है। सेल्यूकस की जो बेटी होती है उसका नाम करनेलिया है, उसके साथ जो है किसका, चंद्रगुप्त का विवाह हो जाता है। सारी घटनाक्रम को जो है मैं एक एक दृश्य में एक एक चीज आपको समझाऊंगा। चलिए अब समझिए यहाँ से जो है, हाँ मैं बोल रहा था कि चार कथा वस्तु है, कितनी है, चार। देखिए सबसे पहले सिकंदर का आक्रमण और प्रत्यावर्तन। सिकंदर इस तरफ से आता है, आक्रमण करता है। हाँ हाँ, सबसे पहले अंभीक जो है राजकुमार तक्षशिल का, गंधार नरेश का लड़का राजकुमार अंभीक जो है स्वागत करता है, ठीक है। हाँ, तक्षशिल पे या चाणक्य पढ़ा रहे थे, अर्थशास्त्र पढ़ा रहे थे, वहीं से जो है नाटक का आरंभ होता है। हाँ, सिंहरण से बातचीत कर रहे थे, अब वहां पर अंभीक आकर पहुंच जाता है, समझता है कि कुचक्र रच रहे हैं, वहीं से जो है नाटक का जो है आरंभ होता है। मैं पहले दृश्य पे आपको नेक्स्ट वीडियो पे सारी चीज जो है समझा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर अंभीक जो है स्वागत करता है, ठीक है, गंधार वाले तक्षशिल में यहाँ पर स्वागत करते हैं उनको, और फिर पौरश पर आक्रमण करता है, पर्वतेश्वर पर, फिर जो है आता है मालवा, मालवा में सिंहरण के साथ युद्ध होता है, वहां पर सिंहरण चोट लगाकर घायल कर देता है सिकंदर को, लेकिन फिर उससे भी संधि हो जाती है और पहुंचता है चंद्रगुप्त मौर्य के पास। चंद्रगुप्त मौर्य कहाँ छोड़ने वाला किसी को, हाँ, यहाँ से फिर जो है सिकंदर जो है क्या करता है, उसका साथी आया था सेल्यूकस, लेकिन सेल्यूकस को डिफीट करने के बाद उसकी जिंदगी बख्श देता है। क्यों जिंदगी उसको दे देता है? हाँ, अब एक तो डिफीट पराजित कर देता है, फिर भी सेल्यूकस को मारता नहीं है। उसके भी कारण है जो हम ऐतिहासिक घटना के जब दृश्य पढ़ेंगे, पहले अंक के ग्यारह दृश्य, इस दृश्य के अंदर मैं आप लोगों को सारी चीज बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए, ये था पहला कथा वस्तु थी। अब दूसरे, नंद का विनाश, चंद्रगुप्त का मगध के सिंहासन। हाँ, नंद जो था, किसका नंद? यहाँ का शासक था, मगध का शासक, मगध का सम्राट नंद। ये एक खल प्रवृत्ति का था, एक मतलब नशा करने वाला, हाँ, हम एक बैड कैरेक्टर टाइप का, ठीक है, बैड कैरेक्टर टाइप का। अब ये नंद का जो है क्या होता है ना, नंद, नंद सम्राट का विनाश होता है और चंद्रगुप्त जो है मगध का सम्राट बनता है, ठीक है। चाणक्य सब खेल करते हैं, चंद्रगुप्त जो है मगध का सम्राट बनता है। ये दूसरी कथा वस्तु है। अगर हम तीसरा चीज देखते हैं क्या है न मुख्य, न चंद्रगुप्त का दक्षिण भारत में विजय और मगध के षड्यंत्र की समाप्ति। चंद्रगुप्त जो है यहाँ का सम्राट बनने के बाद दक्षिणी भारत पर अच्छी तरह से विजय होती है और मगध में जो चंद्रगुप्त के खिलाफ षड्यंत्र चल रहे थे उसकी भी समाप्ति होती है, ठीक है। और एक चीज इंपॉर्टेंट है इस पे, क्या चीज है न, सेल्यूकस का पराजय, जो आक्रमण करने आया था सिकंदर का साथी सेल्यूकस, उसका पराजय होता है। उसकी लड़की जो है कर्नेलिया, उसके साथ चंद्रगुप्त का विवाह होता है और सेल्यूकस को जान जो है पराजित करने के बाद मारते नहीं है चंद्रगुप्त, उसे छोड़ देते हैं और यहाँ जाकर फिर क्या होती है ना कि इस नाटक का अंत होता है, ठीक है। तो इस प्रकार कुछ है। अब हम जो है सबसे इंपॉर्टेंट चीज है नाटक पे, हमें जो है पात्र को समझना और पात्र के नाम को याद रखना, ठीक है। अगर हम पात्र को समझ जाते हैं, नाम को याद रखते हैं, फिर जो है सभी घटनाक्रम जो है हमारे दिमाग में सेटअप हो जाएगा, ठीक है। G H knowledge pro Facebook page भी है, आप चाहें तो वहां जाकर लाइक कर सकते हैं, वहां भी आपको अपडेट वीडियो मिलता रहता है। चलिए दोस्तों के साथ शेयर करने मत भूलें। चलिए अब हम जो है देखिए, एक कौन सी जगह है बताइए आप, कौन सी जगह है? हाँ, तक्षशिल है, ठीक है। ये पंजाब का क्षेत्र है जहां पर पर्वतेश्वर था राजा, ठीक है। अब आ, और ए आया मालवा का क्षेत्र, ए आया मगध का। अब यहाँ पर चार क्षेत्र के अनुसार, चार जगह के अनुसार कौन से पात्र कहाँ के हैं, सबसे पहले इस चीज को समझना होगा। उसके बाद जो है हम नाटक में प्रवेश करके सारी चीज को समझ सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिए, सबसे पहले देखिए अंभीक कहाँ का था न, गंधार नरेश का बेटा यानी तक्षशिल का राजकुमार। मैं इसी तरफ लिख दिया हूं इसको, ठीक है। तक्षशिल के ये सारे कैरेक्टर जो हैं तक्षशिल के, सारे पात्र जो हैं तक्षशिल के हैं। अंभीक कौन है न, गंधार नरेश। देखिए दूसरे नंबर पे गंधार नरेश है। गंधार नरेश का बेटा यानी तक्षशिल का राजकुमार अंभीक है, जो क्या करता है न, यूनानी लोग का साथ देता है, सिकंदर का साथ देता है। उसे पता होता है कि आर्यव्रत का भविष्य जो है अगर सिकंदर आक्रमण करता है क्या होगा, फिर भी जो है अंभीक जो है वहां पर साथ देता है उनका, ठीक है। तो अंभीक कौन है, गंधार नरेश का जो है लड़का है और अंभीक की बहन का नाम है अलका, जो वहां की राजकुमारी है, ठीक है। गंधार नरेश का बेटा अंभीक जो तक्षशिल का राजकुमार है, अलका जो तक्षशिल की राजकुमारी है, मालविका तक्षशिल की एक कुमारी है, ठीक है। और एक तक्षशिल तपस तपस्वी एक है दांडयान, जिसके पास सिकंदर जाता है, बोलता है आर्यव्रत जो है विजय करने के बाद फिर आएंगे।
ये एक तपस्वी है। तो बस इतने कैरेक्टर हैं तक्षशिल के। आपको एक एक जगह, इसलिए मैं आपको जो है यहाँ पर मैप बना दिया कि मैप के हिसाब से आप अगर याद रखते हैं तो अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। ये सारे बोर्ड का मैं स्क्रीनशॉट डाल दे रहा हूँ, आप इस प्रकार जो है नोट्स बना लीजिए। अगर इस प्रकार नोट्स बना लेंगे आपको, फिर जब मैं दृश्य की आलोचना करूंगा आपके दिमाग में एक एक चीज आने लगेगा, कौन पात्र कहाँ का है, ठीक है। अब समझ गए तक्षशिल में कौन अंभीक है, जो गंधार नरेश थे, एक गुरुकुल का नाम तक्षशिल है, ठीक है। गंधार का गुरुकुल तक्षशिल गुरुकुल है। और तक्षशिल गंधार नरेश का बेटा कौन है? अंभीक, गंधार राजकुमार है। और गंधार नरेश की बेटी कौन है? अलका, जो वहां की राजकुमारी है। मालविका एक कुमारी है, उसके साथ दांडयन जो है तपस्वी है, ठीक है। अब इस तरफ से कौन आए थे? ग्रीक विजेता सिकंदर आया था और साथ में कई लोगों को लेकर आया था, अकेला थोड़ी ना आएगा, हाँ, पूरी सेना सहित, सेनापति सहित। पहले जो है आकर वो लोग तक्षशिल पे रहे, हाँ, सिकंदर रहा, इन लोगों को समझ में ना आया, अंभीक को जो है गंधार नरेश को समझ में नहीं आया, लेकिन चाणक्य समझ गए थे, हाँ, अर्थशास्त्री थे लेकिन फिर भी समझ गए थे कि क्या हो रहा है और मामला आने वाले दिन में क्या होने वाला है। इसलिए उन्होंने सिंहरण और जो चंद्रगुप्त को है आगाह कर दिया था कि ऐसा ऐसा होने वाला है। चंद्रगुप्त ने वही प्रतिज्ञा की थी, गुरुदेव जब तक चंद्रगुप्त जिंदा है, जब तक चंद्रगुप्त जीवित है, आर्यव्रत पर कोई आंख उठाकर देख नहीं सकता। तो चलिए यहां पर जो है क्या है, सिकंदर आया था ग्रीक विजेता, ठीक है, यूनानी, उसके साथ था फिलिप्स जो उसका क्षत्रप था, ठीक है। तक्षशिल का कैरेक्टर समझ में आ गया। गंधार नरेश, गंधार नरेश का बेटा अंभीक राजकुमार, गंधार नरेश की बेटी अलका राजकुमारी और मालविका एक जो है वहां की कुमारी है, उसके साथ जो दांडयन तपस्वी है। अब आते हैं सिकंदर आया था उस तरफ से, ठीक है, हाँ, फारस से सिकंदर जो है, सॉरी ग्रीक, ग्रीक विजेता सिकंदर, उसका क्षत्रप था फिलिप्स, नाम था फिलिप्स जो उसका क्षत्रप है। एनिसा क्रिटिज जो उसका सहचर, ठीक है, एनिसा क्रिटिज जो उसका सहचर, उसके बाद साइवर्टियस और उसके बाद मेगास्थनी, ये है यवन दूत, ये दोनों यवन दूत के नाम है, यवन है, ठीक है। सिकंदर यूनान से आया था ना, यूनान आक्रमणकारी है सिकंदर, ग्रीक विजेता भी बोलते हैं, यूनान आक्रमणकारी, ठीक है। ये जो है फिलिप्स क्षत्रप है, एनिस्टाक्रिटिस सहचर है और ये दोनों है यवन दूत हैं, उसके साथ जो है आए थे सिकंदर के साथ। और ये सेल्यूकस जो सेनापति है, बाद में इसी सेल्यूकस की लड़की कर्नेलिया जिससे विवाह होता है चंद्रगुप्त मौर्य का। तो सेल्यूकस जो सेनापति है किसके? सिकंदर का सेनापति है, ठीक है, यूनान से आने वाला। सिकंदर का सेनापति कौन है? सेल्यूकस है। कर्नेलिया जो सेल्यूकस की पुत्री है, बेटी है, बाद में जो है सेल्यूकस आक्रमण करता है यहाँ पर, कहाँ? मगध पे। चंद्रगुप्त और सेल्यूकस के बीच घमासान लड़ाई होती है, हाँ, अच्छे से थुर डालता है चंद्रगुप्त और इसकी पराजय होती है सेल्यूकस की। और कर्नेलिया जो इसकी बेटी है, इनके साथ जो है चंद्रगुप्त मौर्य का क्या होता है? विवाह होता है, ठीक है। तो कर्नोलिया सेल्यूकस की पुत्री है, एलिस जो कर्नेलिया की सहेली है, दोस्त है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये दोनों जगह के जो है कैरेक्टर आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। पर्वतेश्वर ये पंजाब का राजा था, इसके बारे में थोड़ा कुछ है, कल्याणी का प्रस्ताव नंद ने भेजा था, आपको मैं नाटक के बीच में आपको समझा दूंगा, ठीक है। तो पर्वतेश्वर जो था पंजाब का राजा था, ठीक है। वहां पर जो है जब युद्ध हुआ इसके साथ एक दिन में ही संधि कर लिया सिकंदर ने। तो आपको तक्षशिल के सारे कैरेक्टर समझ में आ गए। अब पर्वतेश्वर जो है पंजाब का राजा था और यवन आक्रमणकारी जो आया था सिकंदर, ठीक है, ग्रीक विजेता सिकंदर, सेल्यूकस जो है उसका सेनापति था। सेल्यूकस की बेटी कर्नेलिया, जो सेल्यूकस से, सिकंदर का सेनापति सेल्यूकस, सेल्यूकस की बेटी है कर्नोलिया और उसकी सहेली है एलिस, और बाकी नाम है फिलिप जैसे क्षत्रप है, एनिसाक्रेटिस सहचर है, ठीक है, साइवेटियस और उसके साथ मेगस्थनीज जो है यवन दूत है, सेल्यूकस सेनापति है। ये है कौन? ये जो है ग्रीक विजेता सिकंदर यूनान से जो आया था उसके साथ जो है ये लोग आए थे, ठीक है। अब मालवा पे आते हैं। मालवा पे नंद था सम्राट, हाँ नंद बड़ा बदमाश प्रवृत्ति का था, नंद सम्राट था। नंद सम्राट जो है सबसे एक वन टाइप का अशिष्ट व्यवहार करता था। चाणक्य बोल दिए थे कि ये अब वक्त है शूद्र हटेंगे और जो है क्षत्रिय जो है मगध के सम्राट बनेंगे। वही होता है, चंद्रगुप्त मौर्य जो है नंद को पराजय करता है, फिर जो है मगध का सम्राट बनता है। अब आते हैं मग-, मालवा पर। मालवा में सिंहरण, ठीक है, मालवा में जो है सिंहरण, सॉरी मगध के पहले हम मालवा पर आलोचना करते हैं। ये सिंहरण है जो यहाँ का राजकुमार है, ठीक है, हम बोल सकते हैं एक आ, ये सिंहरण कहाँ रहकर पढ़ते थे? तक्षशिल पे। चंद्रगुप्त मौर्य जो मगध वाले हैं और सिंहरण मालवा, ये लोग तक्षशिल पे पढ़ते थे चाणक्य के पास। चाणक्य अर्थशास्त्र उन्हें जो है सिखा रहे थे और वहीं पर आ, ये सिंहरण बोलते हैं क्या, पहले दृश्य में आपको समझाऊंगा कि हमें जो है अर्थशास्त्र की अपेक्षा अब अस्त्र शस्त्र की भी जरूरत है। तो बातचीत होती है जहां से अंबिक जो है नाराज हो जाता है। मैं आपको जो है जब नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा आपको प्रथम अंक का पहला दृश्य वहां पर जो है आलोचना करूंगा। तो चलिए समझते हैं। यहाँ पर देखिए सिंहरण, सिंहरण जो है मालवा वाला है, उसका देवल नागदत्त ये जो है मालवा गणमुख्य के जो है पदाधिकारी हैं। बस सिंहरण और इन दो तीन का नाम, बाकी जो है मालवा के किसी कैरेक्टर का नाम जो है नहीं है। और सिंहरण के पिता का नाम भी दिया गया है, दृश्य के अंदर आपको जो है समझ में आ जाएगी। अब हम चलते हैं मगध पे, ठीक है, समझ गए आप, तक्षशिल के कैरेक्टर को समझा दिया आपको। सिकंदर जो आया था उसके सारे साथी, हाँ सेल्यूकस, सेल्यूकस की बेटी कर्नोलिया, एक कर्नोलिया जो है इस चंद्रगुप्त नाटक की हीरोइन है, ठीक है, और चंद्रगुप्त मौर्य जो है इसके हीरो हैं, ठीक है, चाणक्य तो चाणक्य ही है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया। मालवा गणतंत्र गणमुख्य जो था, गणतंत्र जो था उसके सिंहरण, देवल, नागदत्त आदि यहाँ पर समझा दिया। सिंहरण रहकर तक्षशिल में पढ़ाई कर रहे थे, चंद्रगुप्त मौर्य दोनों बड़े अच्छे दोस्त थे। अब आते हैं हम यहाँ पर, कहाँ पर, मगध पे। मगध अब यहाँ से एक एक शुरू होता है। चाणक्य, ये तो पूरा आर्यव्रत के थे, हम किसी एक जगह पर इनको नहीं रख सकते। पूरा चाणक्य जो है अपने आप पे एक नाम नहीं है, अपने आप पे एक इतिहास है चाणक्य, ठीक है। इनकी सारी चीज़ हम पढ़ेंगे, कैसे जो है सारा खेल करा रहे थे चाणक्य जो है, आर्यव्रत का भविष्य कैसे देख रहे थे, चंद्रगुप्त को कैसे आगा करा रहे थे, जो ऐसा ऐसा होने वाला है चाणक्य। अब चंद्रगुप्त ये भावी सम्राट, फिर बाद में नंद के बाद जो है ये सम्राट बनते हैं, चंद्रगुप्त जो है सम्राट बनते हैं। नंद, नंद जो है यहाँ का सम्राट था, तो वहाँ से चंद्रगुप्त पढ़कर आते हैं, फिर जो है सिकंदर आक्रमण करेगा, उसके बाद जो है क्या करते हैं ना, यहाँ के सम्राट बन जाते हैं, नंद को डिफीट कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद राक्षस और वररुचि ये यहाँ के अमात्य हैं, जिस समय नंद सम्राट था। बाद में फिर राक्षस जो है चंद्रगुप्त का भी मंत्री में रहा, जैसे अभी हमारा मंत्रिमंडल नहीं बनता है तो वैसे ही मंत्रिमंडल था, ये दोनों अमात्य थे, यानी प्रधानमंत्री टाइप के थे। जब मंत्रिमंडल मंडल बनता था तब मेन मेन मंत्री जो होते थे उसमें से राक्षस और वररुचि हैं। और राक्षस जो है एक अभिनय कला भी, अभिनय भी जानता था राक्षस। ये दोनों जो है नंद के क्या थे, मंत्री थे, ठीक है। बाद में राक्षस फिर चंद्रगुप्त का ही बनता है, जब दृश्य के अंदर आएगा मैं आपको समझा दूंगा, ठीक है। अब राक्षस और वररुचि ये दोनों नंद के क्या थे, मंत्री थे। हाँ, उसके बाद जो है पांचों कैरेक्टर गए। अब शकटार, ठीक है, शकटार जो है वो भी मंत्री थे, ठीक है, सुवासिनी के पिता थे। सुवासिनी और राक्षस में बाद में जो है विवाह होता है, ठीक है। सुवासिनी जो नंद एक दृश्य में आता है, नंद जो है जिस समय एक उत्सव हो रहा था उस समय सुवासिनी जो है एक कला प्रदर्शन करती है, अभिनय कला प्रदर्शन करती है, और सुवासिनी को खुश होकर ये क्या करता है ना, अभिनयशाला की रानी बना देता है। उसके साथ साथ राक्षस को जो है अमात्य बना देता है, कौन, नंद बना देता है, ठीक है। मौर्य सेनापति जो चंद्रगुप्त के पिता है, मौर्य पत्नी जो चंद्रगुप्त की माता है। उसके साथ साथ सुवासिनी जो शकटार की कन्या है, ठीक है, शकटार को मार दिया था, फिर लास्ट में जो आविर्भाव होता है, तो शकटार की कन्या कौन है ना, शकटार की कन्या है सुवासिनी। कल्याणी जो नंद की बेटी है, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य की नहीं, नंद की बेटी। पहले यहाँ पर मगध पे जो है नंद का शासन चल रहा था, बड़ा खराब शासन चला रहा था। चंद्रगुप्त मौर्य जो है उसे जो है दबोच लिए, फिर जो है शासन अच्छा चलने लगा चंद्रगुप्त मौर्य के जमाने में। तो यहाँ पर जो है नंद की बेटी है कल्याणी, जिसका प्रस्ताव नंद भेजे थे किसके पास, पर्वतेश्वर के पास, ठीक है, कल्याणी का विवाह करने के लिए उसने रिफ्यूज कर दिया। फिर कल्याणी वहां पर उसकी सेना में ज्वाइन की, वो षड्यंत्र जो किया है मैं आपको अंक और दृश्य की जिस समय आलोचना करूंगा उस समय आपको बता दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मौर्य सेनापति के सुवासिनी जो शकटार की कन्या है, कल्याणी जो नंद की बेटी है। नंद सम्राट था यहाँ का, मगध का सम्राट कौन था, नंद। बाद में फिर चंद्रगुप्त मौर्य हुए। तो कल्याणी जो है नंद की बेटी है, लीला और नीला ये दोनों कल्याणी की सहेली हैं, मौर्य पत्नी जो यहाँ पर मौर्य सेनापति उनकी वाइफ है, ठीक है। तो इस प्रकार रहा आपका ये सारा चीज। उम्मीद करता हूँ लगभग आपको समझ में आ गया होगा। आप इसे नोट्स कर लीजिए एक बार, अच्छे से ध्यान से देखिए, सारी घटनाक्रम स्थल भी बता दिया हूँ आपको। तक्षशिल ये है पंजाब, ये है मालवा, ये है मगध। तो इस आप जो है इस प्रकार नोट्स बनाइए। मेरे ख्याल से आप अगर इस प्रकार नोट्स बनाकर एक बार कैरेक्टर को याद रख लेते हैं, फिर आपको मैं जब अंक और दृश्य पर आऊँगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आपको लगेगा एक घटनाक्रम है, चलो एक जैसे फिल्म देख रहे हैं ना, आपको वैसा प्रतीत होगा। लेकिन आपको सबसे पहले कैरेक्टर और घटनास्थल, घटनाक्रम, इसको याद रखने होगी। चार कथा पर आलोचना किया हूं, इसको भी आपको याद रखनी होगी। क्या क्या था ना, पंजाब वहां सॉरी पंजाब नहीं, तक्षशिल के तरफ से कौन यूनानी आक्रमण करी आया, यूनानी आक्रमण करी, यवनदूत आए, अंबिक ने स्वागत किया। फिर आर्यावर्त पे जो घटनाक्रम हुई आर्यावर्त पे, पूरे भारतवर्ष पे, उसी चीज को यहाँ पर चंद्रगुप्त ऐतिहासिक नाटक में समझाया गया है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। लाइक नहीं किए हैं यार, जरूर लाइक करना वीडियो को। ये लाइव क्लास भी शुरू हो चुका है, अगर लाइव क्लास में जुड़ना चाहते हैं व्हाट्सअप कर सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं और एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, जय हिंद।